प्यारे से और छोटी सी इस क्लास में जिसमें आज हम बात करने वाले हैं chandrayaan-3 मिशन और भारत का पहला SuryaYaan यानी कि आदित्य एल वन मिशन से जुड़े हुए कुछ क्वेश्चंस के बारे में जो आपके आगे पूछे जा सकते हैं। chandrayaan-3 और चंद्रयान 2 से आपके क्वेश्चन एमटीएस एग्जाम में भी आ सकते हैं, तो बच्चा इसका ध्यान रखना, अच्छे से सारे क्वेश्चंस के जवाब जो है वो रिवाइज कर लेना और जो नहीं आता है वो अपना नोट कर लेना। तो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले आपका क्वेश्चन पड़ता है यहाँ पर, मिशन chandrayaan-3 को कब लॉन्च किया गया था? तो मिशन chandrayaan-3 को जो लॉन्च किया गया था वो आपका 14 जुलाई, ठीक है, 2023 को दो बजकर पैंतीस मिनट पर आपका लॉन्च किया गया था श्री हरिकोटा सतीश धवन इंटर सतीश धवन स्पेस सेंटर से, जो कि आपका आंध्र प्रदेश में है। ये चीज आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। आपका आंध्र प्रदेश के बच्चा पूर्वी तट पर है, ये चीज ध्यान रखना। कभी आप बोलोगे मैम नहीं ये राज्य में नहीं है, ये तो एक द्वीप है, तो आंध्र प्रदेश के आपका पूर्व में है आपका ये, यहाँ पर सतीश धवन स्पेस सेंटर से। आपका chandrayaan-3 ने चंद्रमा की सतह पर लैंड कब किया है बच्चा? तो आपका 23 अगस्त को छह बजकर चार मिनट पर हमारी क्लास चल रही थी SSC wallah पे <laughs> है ना। चलो 23 अगस्त 2023 को छह बजकर चार पी एम पर इसको लैंड किया है विक्रम लैंडर ने। ये क्या है बच्चा? ये विक्रम लैंडर है। अगेन जो आपका दो, दो हजार उन्नीस वाला जो चंद्रयान 2 मिशन था उसी का ही एक अनुवर्ती है, यानी कि इसमें हमने लैंडर और रोवर को ही भेजा है। नाम भी बिल्कुल सेम है, लैंडर का नाम विक्रम है, विक्रम साराभाई जी के नाम पर, और रोवर जो है, रोवर का नाम आपका बच्चा प्रज्ञान है। क्या है आपका? प्रज्ञान है। तो इसने आपका लैंड किया था 23 अगस्त 2023 को नेशनल स्पेस डे। और जहां पर ये लैंड किया है बच्चा उस पॉइंट को क्या नाम दिया गया है? शिव शक्ति पॉइंट, है ना, शिव शक्ति पॉइंट। और वहीं अगर हम बात करें चंद्रयान 2 वाले पॉइंट को तो हमने उसको दिया है तिरंगा, है ना। क्या नाम दिया बच्चा? तिरंगा, ये भी ध्यान रखेंगे। आगे देखो, मिशन chandrayaan-3 के सफल लैंडिंग के बाद भारत चा, भारत चांद पर, चांद के दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाला नंबर 1 यानी कि पहला देश बन गया है। और ओवरऑल बच्चा सॉफ्ट लैंडिंग में ये कौन सा देश बन गया है? अगर हम बात करें चंद्रमा की सतह पर तो फोर्थ कंट्री आपका ये बन गया है। आगे चलते हैं, भारत जो है वो आर्टेमिस मिशन यानी कि जो आपका अमेरिका का चंद्रयान चांद पे फिर से व्यक्ति को भेजना है उस पे भी हस्ताक्षर कर चुके हैं, तो हम उसमें भी जुड़े हुए हैं। chandrayaan-3 को कहां पर आपका लैंड करना है? तो मून के साउथ पोल पर लैंड कर चुका है, है ना। मून के साउथ पोल पर, पोल पर आपका जो है ये लैंड कर चुका है। और उसने कई चीज जो कई सारी चीजों का भी बच्चा आपका क्या इमेजेस भेजी है, कई सारी चीजों की, जैसे बोला गया कि वहां पे ऑक्सीजन और सल्फर दोनों ही आपको मिले हैं। तो देखते हैं आपका आगे आगे ये क्या जो है भारत को जानकारी देगा। आगे चलते हैं, chandrayaan-3 को किस रॉकेट से लॉन्च किया गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट है बच्चा, तो यहाँ पर देख लो chandrayaan-3 को जिसको पहले जीएसएलवी मार्क 3 भी बोला जाता है, तो अब इसी को बच्चा एलवीएम थ्री बोला जाता है। और इसका चौथा मिशन है, तो यहाँ पर एम फोर भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो एलवीएम थ्री से इसको लॉन्च किया गया था। उसके अलावा हम बात करें मिशन ऑपरेटर किसके द्वारा, इसरो जो हमारी स्पेस एजेंसी है, यहाँ पर ध्यान रखना। और लॉन्च स्पेसक्राफ्ट आपका कहाँ से, सतीश धवन स्पेस सेंटर से इसको लॉन्च किया गया है। तो ये चीजें आपको यहाँ पर मिल जाएगी। आगे आपका chandrayaan 3 मिशन के नेतृत्व जो है वो किसने किया है, तो रितु करिधल है ना, जिनको रॉकेट वुमेन के नाम से भी आपका जाना जाता है। शिव शक्ति पॉइंट जो मैंने अभी आपको बताया, जहां पर विक्रम लैंडर ने बच्चा अपना सबसे पहला कदम रखा है, और जहां पर चंद्रयान 2 का मिला था वो आपका तिरंगा पॉइंट हो जाएगा। आ, chandrayaan 3 मिशन के जो आपके डायरेक्टर हैं उनका नाम क्या है, दैट इज मोहन कुमार, ध्यान रखेंगे। chandrayaan 3 को मिशन करने में कुल कितना खर्च आया है आपसे पूछ लेते हैं, 615 करोड़। chandrayaan 3 की थीम क्या है बच्चा, ये थी साइंस फॉर दी मून। और यहाँ पर थोड़ा सा और समझना, बाय चांस आपसे अगर ज्यादा डीप में क्वेश्चन पूछने लगे तो यहाँ पर ध्यान रखना, लैंडर का नाम वही आपका क्या है, विक्रम है, रोवर का नाम आपका प्रज्ञान है। लैंडर विक्रम का जो टोटल पेलोड है बच्चा वो 1752 किलोग्राम का है, आप इसका पूरा याद रख लेना, ठीक है। यहाँ पर कुल जो पेलोड है वो आपका 3900 केजी, लगभग लगभग आपका 3900 केजी है, ठीक है। इसके अलावा ये मैंने आपको चीजें बताई दी है, कहाँ से लॉन्च किया गया है, कौन सा ये मिशन है, कब इसको आ, चांद के साउथ पोल पर ये लैंड किया था, हम उस स्पेस डे आपका सेलिब्रेट करते हैं, नेशनल स्पेस डे। हाँ तो बच्चा बस यही है आपके, इसमें 3 पेलोड थे, आपका जो प्रोपल्शन था, आपका विक्रम लैंडर और आपका क्या था, प्रज्ञान रोवर था। तो सिंपल सा है, ये आप पोज करके एक बार देख लेना। आ, आगे आपका सेम यही अलग से बिल्कुल बड़े बड़े उसमें अक्षरों में लिखा हुआ मिलेगा। मिशन chandrayaan 3 के रोवर का नाम क्या है, अगेन आपका प्रज्ञान मैम, ठीक है, आप ये बता चुके हो। आगे रॉकेट वुमेन के नाम से किनको जाना जाता है, रितु करिधल, अभी मैंने आपको बताया है। रॉकेट मैन के के शिवान, जो कि आपके बच्चे जब चंद्रयान 2 जो लॉन्च हुआ था उस टाइम पे डायरेक्टर थे। आज के टाइम पर अगर हम बात करें तो इसरो के जो चेयरमैन है, सॉरी चेयरमैन, ठीक है, इसरो के जो आपके चेयरमैन है वो एस सोमनाथ है, ध्यान रखेंगे क्या है, एस सोमनाथ जो है इनका नाम है। और के Sivan rocket man of India के नाम से जाने जाते हैं। मून मैन ऑफ इंडिया के नाम से किनको जाना जाता है बच्चा, तो मल्यासामी अन्नादुराई का नाम जो है इसमें आपको राइट आंसर लगाना है। ये चंद्रयान 1 के प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी रहे हैं, ठीक है। चंद्रयान 1 मिशन जो 2008 में हमने लॉन्च किया था, ये उसके प्रोजेक्ट डायरेक्टर भी आपके थे उस टाइम पर। chandrayaan 3 मिशन में प्रोजेक्ट डायरेक्टर जो है वो आपके कौन थे, तो वीर मुथुवेल जो थे आपके प्रोजेक्ट डायरेक्टर है इस chandrayaan 3 में। आगे chandrayaan 3 मिशन में इस्तेमाल हुआ रॉकेट एल वी एम थ्री का कुल वजन आपका कितना था, तो जैसे मैंने अभी बताया टोटल जो पेलोड था वो आपका 3900 केजी है बच्चा। प्रोपल्शन मॉड्यूल में चंद्रमा की ऑर्बिट से पृथ्वी के स्पेक्ट्रल उत्सर्जन और ध्रुवीय मीट्रिक मापन का अध्ययन करने के लिए कौन सा उपकरण लगा है, तो बच्चा ये लगा है शेप। अब मैंने ये जो आगे आपके कुछ क्वेश्चंस आएंगे ना जो चांद की सतह पर बच्चा अलग अलग चीजों की खोज के लिए लगाए गए हैं, तो इनका मैंने विद इमेज आपके लिए रखा है। तो यहाँ पर शेप आप इसकी फुल फॉर्म देख लेना, स्पेक्ट्रल आपका polarimetry of habitable planet earth, आपका इसके बाद है लैंडर पेलोड में तापीय चालकता और तापमान को मापने के लिए कौन सा उपकरण बचा, C H A S T E, यानी कि आपका चंद्रा सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट। और हर एक का क्या काम है बच्चा वो भी आप आराम से यहाँ पर देख सकते हो। आगे देखना, लैंडिंग स्थल के आसपास भूकंप गतिविधि यानी कि सिस्मिक आपकी वेव्स को नापने के लिए, मापने के लिए किस उपकरण का प्रयोग आपका किया गया है, तो ये है आपका ILSA, I L S A, instrument for lunar seismic activity to measure seismic, uh, seismicity around the landing site and आपका delineating the structure of the lunar crust and mantle. ये बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी लेकिन हमको इसको शॉर्ट रखना है, ये आप पोज करके आराम से देख लेना, डाउनलोड करके आराम से देख लेना। प्लाज्मिक घनत्व और इसकी विविधताओं का अनुमान लगाने के लिए कौन सा यंत्र आपका लगाया गया है, तो ये है बच्चा आपका रंभा एलपी, ठीक है, लैंगम्यूर प्रोब आपका यहाँ पर ध्यान रखना। लैंडर स्थल के आसपास जो मौलिक संरचना है उसका प्र-, आ, उसको प्राप्त करने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया गया है, तो बच्चा ये आपका एपीएक्स, ठीक है, और LIBS to determine the elemental, elemental composition, जो इसका मेन उद्देश्य भी है बच्चा, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, सिलिका, आपका सी ए एफ ई, ठीक है, to on the lunar soil, ठीक है, आपका ये यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा। chandrayaan-3 के लिए प्रमुख रॉकेट इंजन का नाम आपका तो क्रायोजेनिक इंजन ट्वेंटी सी ई ट्वेंटी आप इसको बोलते हैं। chandrayaan-3 के लैंडर में कितने, अ, थ्रोटल सक्षम इंजन बच्चा लगे थे, तो आपके 4 लगे थे। और अब हम बात करते हैं अपने SuryaYaan यानी कि आदित्य एल वन से जुड़े हुए कुछ सवाल जो आपसे भविष्य में आगे पूछे जाएंगे। तो आदित्य एल वन भारत का या फिर कहिए पूरे एशिया में भारत आपका पहला देश बन चुका है जिसने अपना जो सूर्य मिशन है वो लॉन्च किया है। 2 सितंबर को सुबह ग्यारह बज के पचास मिनट पर इसकी लॉन्चिंग थी। हम उस टाइम पे लाइव ही आपकी क्लासेस का क्या कर रहे थे बच्चा, कंटेंट तैयार कर रहे थे, ठीक है। तो आदित्य एल वन, आदित्य जिसको सूर्य ही कहा गया है, तो आदित्य एल वन किसके द्वारा बच्चा, इसरो के द्वारा ही लॉन्च कब हुआ है आपका 2 सितंबर 2023 को ग्यारह बजकर पचास मिनट पर। कहाँ से आ, ये आपका कहाँ पर लैंड करेगा, एक तरह से कहिए लैंड तो खैर ये नहीं करेगा, ये आपका ऑर्बिट में घूमेगा, तो ये आपका कहाँ पर प्लेस होगा एक तरह से, ये आपका सही सवाल रहेगा। तो ये आपके जो एल वन पॉइंट है, लैग्रेंज जो पॉइंट है, वहां पर ये प्लेस करेगा होलो ऑर्बिट में। कहाँ से, सतीश धवन स्पेस सेंटर से ही इसको बचा इसने उड़ान भरी है। इसका total time to reach L one, अब देखो ये कहीं कहीं पे आप इसको विकिपीडिया पे खोलोगे 177 दिन टोटल पीरियड लिखा है, कहीं और बुक्स, कहीं और चैनल पे देखेंगे 127 दिन, बट जो इसरो ने कल आपका लॉन्चिंग के टाइम पे बताया था वो 125 दिन आपका बताया था कल, मतलब सेकंड ऑफ सितंबर को ध्यान रखना, जब इसका लाइव लॉन्च हो रहा था इसरो के यूट्यूब चैनल पर। तो total time to reach L one point वो 125 दिन आपका यहाँ पर हो जाएगा।
अभी आगे देखिए बच्चा, आगे आपके सामने है इसमें कौन सा रॉकेट हमने यूज किया है, तो हमने इसमें PSLV polar satellite launch vehicle C fifty seven जो है वो लॉन्च किया है। डिस्टेंस कितनी पे है ये, एल वन जो पॉइंट है, लैग्रांज जो पॉइंट है, ये आपका कितनी डिस्टेंस पे है, तो ये पृथ्वी से 15 लाख किलोमीटर या फिर 1.5 मिलियन किलोमीटर जो है वो दूरी पर है। और ये आप देख सकते हो ये हमारी अर्थ है, ये एल वन पॉइंट है, ये सन है और ये बाकी आपके लैग्रांज पॉइंट है। पेलोड टोटल इसमें कितने गए हैं, तो इसमें टोटल बच्चा 7 पेलोड है। आगे मैंने उन सब का फुल फॉर्म विद डिटेल आपको लिखा हुआ है, आप उनको पॉज करके जरूर देखना। प्रिंसिपल साइंटिस्ट, अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आ जाएगा, प्रिंसिपल साइंटिस्ट जो है ये आदित्य एल वन के वो कौन रहे हैं, तो डॉक्टर शंकर सुब्रमण्यम, इनका नाम ध्यान रखना बच्चा। प्रोजेक्ट डायरेक्टर इसके कौन रहे हैं, तो निगार शाजी जो है इनकी प्रोजेक्ट डायरेक्टर रही है आदित्य एल वन मिशन की। आगे चलते हैं, आगे आपके सामने बच्चा ये टोटल 7 के साथ आपके पेलोड है। अगर आपसे पूछ लेंगे मास ऑफ टोटल पेलोड तो आपका क्या हो जाएगा, 244 केजी का हो जाएगा। यहां पर जैसे आपके VELCC, ठीक है, जो खोज करने जा रहा है एक तरह से, एक तरह से कहिए ये सन को स्टडी करने जा रहा है, उसके अलग अलग पार्ट्स की स्टडी, लाइक जैसे कोरोनल इफेक्ट बच्चा, उसे आने वाली रेडिएशन, ठीक है, उनका इफेक्ट जो हमारी अर्थ पे पड़ता है उसके बारे में, तो जो अलग अलग खोज है ना, अलग अलग के लिए बच्चा आपके अलग अलग मॉड्यूल यहाँ पर लगाए हुए या फिर कहिए अलग अलग इंस्ट्रूमेंट आपके गए हैं। जैसे आपका Aditya, the Aditya solar wind particle experiment A S P X and plasmic analyser packages for Aditya, जिसको आप पापा भी बोल रहे हैं, payloads study the solar winds. तो अलग अलग खोजे हैं, ये सारी आप आराम से देख लेना, इत्मीनान से आप देख लेना। आगे मैंने इसरो की ही साइट से इनको बहुत अच्छे से सातों के सातों जो पेलोड, पेलोड है प्लस उनकी आपकी फुल फॉर्म यहाँ पर लिखी हुई मिलेगी। आपका V E L C visible emission the line coronagraph, corona layer, main आपका बच्चा जो फोकस है आदित्य एल वन का, वो उसकी कोरोना लेयर्स को स्टडी करना है। कोरोना वो लेयर जो आपको सूर्य ग्रहण यानी कि सोलर इक्लिप्स के टाइम पर दिखाई देती है, तो coronal image and spectro spectroscopy. उसके अलावा बच्चा सूट है सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप जो मैंने अभी बताई है आपको। आ, उसके अलावा सोलेक्स है solar solar low energy x-ray आपका spectrometer, high energy L one orbiting x-ray spectrometer, HEL IOS इसको बोला गया है। आदित्य सोलर विंड जो मैंने अभी आपको बताया, प्लाज्मा, ठीक है, प्लाज्मा की पहचान करने के लिए plasma analyser package for Aditya यानी कि पापा बच्चा इसको, solar winds particle analyser, electrons and heavier ions with directions, ठीक है। तो ये सारी बेसिकली जो ये आपका एक तरह से कहिए स्टडी करेगा सन के बारे में, ये सारे वो इंस्ट्रूमेंट जो है इसमें और उनके बारे में थोड़ी सी जानकारी है। ये इसके टोटल 7 पेलोड है बच्चा जो अलग अलग जगह पर आपके फिट हो रखे हैं, जहां से ये स्टडी इसके बारे में, सूरज के बारे में करेंगे और हमको जानकारी, मतलब इसरो को जानकारी देंगे। तो ये आपका था आदित्य एल वन से संबंधित कि कब लॉन्च हुआ है, कहां से लॉन्च हुआ है, कौन इसके बच्चा प्रोजेक्ट मैनेजर रही है, कौन इसके प्रिंसिपल साइंटिस्ट जो है वो रहे हैं। तो ये क्वेश्चन आपसे बन सकते हैं, बाकी स्टडी का भी क्वेश्चन आपका नहीं आएगा, ठीक है। और फुल फॉर्म इनकी जरूर देख लेना क्योंकि पेलोड से क्वेश्चन जो ज्यादा डीप पूछने लगे तो आपसे पूछ सकते हैं। तो ये थे कुछ क्वेश्चन आपके chandrayaan-3 मिशन और अपने आदित्य एल वन मिशन से रिलेटेड हो सकता है, और उम्मीद है मुझे कि आपका रिवीजन अच्छा हो गया होगा। अगर हो गया है तो थैंक यू सो मच, इसको प्यार देना, इस वीडियो को बहुत बहुत प्यार देना और दुआ करना कि हमारा आदित्य एल वन मिशन जो है वो अपना बहुत अच्छे से सक्सेसफुली वहां एल वन पॉइंट पर आपका क्या हो जाए बच्चा, प्लेस हो जाए। आपके लिए जाते जाते एक सवाल छोड़ के जा रहे हैं, जो ये एल वन पॉइंट है ये किस साइंटिस्ट के नाम पर जो है वो रखा गया, पूरा नाम बताना है क्योंकि आधा तो मैं भी बता चुकी हूँ, तो पूरा नाम आपको कमेंट करके बताना है। And thank you so much everyone, bye bye, take care. मिलते हैं किसी अगले अच्छे से टॉपिक में आपके रिवीजन के लिए।